एक प्रकार का गणित का वायरल पेपर यहाँ पे आप सभी को करा रहे हैं, तो आप इसका संपूर्ण हल जरूर देखें। आज आप सभी को इसके दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को कराने वाले हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको पेपर में जो है समय आपको पता है कि तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलेगा और पूर्णांक रहेगा सत्तर नंबर का। और यहाँ पे कुछ इसके सामान्य निर्देश दिए जाते हैं, आप सभी को सामान्य निर्देश पता होगा। आपका समय न गंवाते हुए सीधे चलिए आपको प्रश्न हल कराते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे हम खंड ब के वर्णनात्मक प्रश्नों को देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपके सामने पहला नंबर का सवाल है कि सभी खंड पहले नंबर तो आपको करना रहेगा। पहला सवाल है, देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे अभी आपको सिखाने वाले हैं। यदि टेन थीटा बराबर ए अपान बी तो A sine theta minus B cos theta upon A sine theta plus B cos theta का मान ज्ञात करना है। इस प्रश्न को देखिए आप कैसे हल करेंगे। यहाँ पे देखिए पहले नंबर आपका क है तो पहले नंबर तो प्रश्न को उतारिएगा, ठीक है। यहाँ पे टेन थीटा बराबर आपका सवाल दिया है ए अपान बी, ठीक है, और आपको हल करना है। यहाँ पे चलिए आपको बताते हैं कि A sine theta minus B cos theta upon A sine theta plus B cos theta, ठीक है। इस सवाल को बहुत सिंपल तरीका से आपको बताएंगे तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए इस सवाल को आप कैसे करेंगे, तो यहाँ पे टेन थीटा है ना, तो इसमें से क्या कीजिएगा कि यहाँ से आप कास कॉमन लीजिएगा, इसलिए कि आप सभी को पता होगा कि टेन थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, sine theta upon cos theta लिख सकते हैं ना। इसके हर में कास थीटा है तो यहाँ से जब कास थीटा लेंगे तो साइन के नीचे क्या हो जाएगा, आपका कास थीटा आ जाएगा। तो इसका मतलब हुआ यहाँ से आप क्या कॉमन लेंगे, कास थीटा कॉमन लीजिएगा। यहाँ से कास थीटा जब कॉमन लेंगे तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ए बचेगा और साइन थीटा अपान, देखिए जब कास थीटा कॉमन लेंगे तो इसके हर में क्या हो जाएगा, कास थीटा हो जाएगा माइनस बी, कास थीटा बाहर निकालनी है तो यहाँ पे एक बचेगा यानी सिर्फ बी बचेगा अपान। यहाँ से भी वही काम करना है, आपको कास कॉमन लेना है तो कास कॉमन ले लीजिए, कास थीटा, तो यहाँ से आपका बचेगा ए साइन थीटा और इसके साइन थीटा के नीचे क्या हो जाएगा, यहाँ पे कास थीटा हो जाएगा और प्लस यहाँ पे सिर्फ बी बचेगा, ठीक है। अब देखिए आपको क्या करना है कि कास थीटा से कास थीटा काम खलास हो जाएगा, मतलब ये कट जाएगा और यहाँ से बचेगा A sine theta upon cos theta, क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा, तो यहाँ पे लिखिए टेन थीटा और माइनस बी अपान, देखिए आपको यहाँ पे भी वही करना है, sine theta upon cos theta क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा, तो यहाँ से लिखिएगा टेन थीटा और प्लस बी, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, ए गुणे टेन थीटा का मान कितना है, तो टेन थीटा की जगह पे ए अपान बी रखना है, तो ए अपान बी रखिएगा, A upon B minus B कर लीजिए अपान। इसी प्रकार यहाँ देखिए आपको क्या करना है कि देखिए यहाँ पे टेन थीटा है तो यहाँ पे भी क्या रखेंगे, ए अपान बी रखिएगा, और यहाँ पे प्लस बी है तो प्लस बी कर लीजिएगा। अगला स्टेप ध्यान दीजिए, देखिए ए से ए में गुणा करेंगे तो ए स्क्वायर अपान बी हो जाएगा, माइनस यहाँ पे बी हो जाएगा अपान, यहाँ पे देखिए ए के ए में करेंगे तो A square upon B plus B, ठीक है। अब देखिए इसी सवाल को यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ देखिए ए स्क्वायर माइनस इस बी का बी में करेंगे तिर्यक गुणा करेंगे तो बी का बी में करेंगे तो बी स्क्वायर अपान बी हो जाएगा, अपान पूरे के बटा में यही नीचे काम करना है, ए स्क्वायर अपान देखिए बी का बी में करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस बी स्क्वायर हो जाएगा और पूरे के बटा में बी हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपको क्या करना है कि A square minus B square है तो इसको इसी प्रकार से लिखिएगा A square minus B square upon B, जब बटा के बटा रहता है तो यह पलट जाता है तो गुणा करेंगे, ये बी ऊपर चला जाएगा और A square minus B square हो जाएगा। यहाँ पे देखिए बी से बी आपका क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे बचेगा ए स्क्वायर, यहाँ पे प्लस है ना, A square minus B square upon यहाँ पे हो जाएगा A square plus B square, और यही आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे लगाए हैं इसी प्रकार से इस सवाल को आप लगाइएगा, ठीक है। यहाँ पे आपका आंसर ये होगा, ठीक है। तो A square minus B square upon A square plus B square, यहाँ पे बी स्क्वायर होगा ना, ये बी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो ये इसका आंसर हुआ। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला नंबर का जो सवाल है यहाँ पे ख देखिए, दर्शाइए कि पाँच माइनस कड़ी तीन एक अपरिमेय संख्या है। तो देखिए इसे आप कैसे हल करेंगे, तो यहाँ पे जब इस प्रकार के सवाल को हल करना रहेगा तो यहाँ पे पहले लिखिएगा हल, और यहाँ पे देखिए आप मान लीजिएगा, क्या मानेंगे, मानेंगे पाँच माइनस करड़ी में तीन एक परिमेय संख्या मानेंगे। क्या मानेंगे, एक परिमेय संख्या, परिमेय संख्या है, ठीक है, इस प्रकार से मान लीजिएगा। और यहाँ पे देखिए अब क्या कीजिएगा कि पाँच माइनस करड़ी में तीन क्या करेंगे, लिखेंगे ए अपान बी लिखिएगा, और यहाँ पे लिखिएगा जहाँ, जहाँ ए कामा बी सअभाज्य संख्या है, सअभाज्य संख्या है, इस तरह लिख लीजिएगा। और यहाँ पे लास्ट में लिख रहे बी इज नॉट ज़ीरो, मतलब बी का मान कभी भी जीरो नहीं हो सकता, इतना लिखना रहता, ठीक है। अब क्या कीजिएगा कि यहाँ पे पाँच लिखिए, ए अपान बी को इधर पक्षांतर कीजिए, देखिए ये इसको उठा के इधर लाएंगे तो माइनस ए अपान बी हो जाएगा, और ये कड़ी तीन को माइनस है तो इसको उठा, उठा के इस साइड दूसरे साइड पक्षांतर कीजिए तो माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा कड़ी में तीन, ठीक। इतना करने के बाद अब देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखिएगा चूँकि पाँच और ए और कामा बी ये क्या हो जाएगा, पूर्णांक है, पूर्णांक है, ठीक है। देखिए जब ये आपका पूर्णांक है तो इसलिए आपका क्या हो जाएगा ये, ठीक है, देखिए अब लिखिएगा जैसे ये पूर्णांक हो गया, लिखिएगा कि पाँच माइनस ए अपान बी एक परिमेय संख्या में संख्या होगा, ठीक है, एक परिमेय संख्या होगा, अतः इनका अंतर अंतर भी परिमेय संख्या होगा, परिमेय संख्या होगा, चाहे अंतर का है चाहे धन है, एक परिमेय संख्या आपका होगा, ठीक है। तो यहाँ पे अंतर है तो अंतर भी परिमेय संख्या होगा, ठीक है। अब देखिए आपको क्या लिखना है यहाँ पे, आप लिखिएगा आप यहाँ पे, इसलिए करणी तीन एक परिमेय संख्या है, ठीक है। क्यों है, देखिए आपको बता देते हैं कि आपका दोनों पक्ष, ये पक्ष यदि आपका परिमेय है तो दूसरा पक्ष भी आपका परिमेय ही होना चाहिए, तभी ये दोनों बराबर होता है। यदि ये परिमेय है तो ये भी परिमेय आपका होना चाहिए। लेकिन देखिए अब क्या, परंतु देखिए लिखेंगे परंतु, परंतु यह परिकल्पना परिकल्पना गलत है, लिखेंगे यह परिकल्पना क्या है आपका, गलत है। अतः अतः लास्ट में क्या लिखेंगे, लिखिएगा लास्ट में कि पाँच माइनस करड़ी में तीन एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, ठीक है। इस प्रकार से आपको पूरा इस सवाल का आंसर लिखना रहेगा, ठीक है। जैसे बताया इसी तरह हम इस सवाल को आप प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपका अगला नंबर का सवाल है, द्विघात समीकरण दो एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस पाँच का विविक्तकर ज्ञात कीजिए और मूलों की प्रकृति भी आपको बताना है। तो यहाँ पे देखिए आपको इस सवाल को कैसे लगाना है, तो पहले दो एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस पाँच है ना, यहाँ पे विविक्तिकर ज्ञात करना है तो क्या लिखेंगे, पहले A X square plus B X plus C बराबर जीरो से तुलना करने पर, तुलना करने पर जैसे ही तुलना करेंगे आप तो देखिए यहाँ पे ए का मान कितना हो जाएगा आपका, ए का मान हुआ है आपका, देखिए ये एक्स स्क्वायर के गुणांक क्या है, ये ए का मान दो हुआ। इसी तरह बी का मान कितना हो जाएगा, बी का मान माइनस तीन हो जाएगा और सी का मान कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, ठीक है। अब विविक्तिकर ज्ञात करना है तो देखिए विविक्तिकर कैसे ज्ञात करेंगे, देखिए यहाँ पे लिखिएगा विविक्तिकर, विविक्तकर बराबर होता है B square minus four A C. अब बी के जगह माइनस तीन है तो माइनस तीन का स्क्वायर कर लीजिए, माइनस चार गुणे ए का मान कितना है, ए का मान दो है, दो रखिए, सी का मान पाँच है तो पाँच कर लीजिए। देखिए माइनस तीन का स्क्वायर करेंगे तीन हो जाएगा, ये पाँच दूना के दस और गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा चालीस हो जाएगा, और घटाएंगे तो कितना हो जाएगा माइनस इकतीस। यानी विविक्तिकर यहाँ पे आपको पता चल गया कि माइनस इकतीस आ रहा है। मूलों का प्रकृति के बारे में बताना है तो देखिए मूलों की प्रकृति क्या हो जाएगा, मूलों की प्रकृति कृति देखिए मूलों की प्रकृति जब बताना है तो आपको पता होना चाहिए कि जब B square minus four A C का जो मान होता है, देखिए माइनस में आने का मतलब कि ये जीरो से भी छोटा है। जब B square minus four A C का मान जीरो से भी छोटा है तो मूलों की प्रकृति क्या होती है, काल्पनिक होता है। क्या होता है, काल्पनिक, काल्पनिक होता है और ऋणात्मक होता है। ठीक, सिर्फ काल्पनिक लिख दीजिए। तो ये मूलों की प्रकृति कैसा होगा, काल्पनिक होगा। तो इसका आंसर आपको इस प्रकार से निकालना था, ठीक है। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। देखिए आपका अगला नंबर का सवाल जो है कि समांतर श्रेणी का योग ज्ञात कीजिए। यहाँ पे दिया है दो कामा सात कामा बारह डॉट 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 दस पदों तक ज्ञात करना है। तो यहाँ पे देखिए पहला नंबर पे तो आपको जब भी योग ज्ञात करना रहेगा तो पहले लिखिएगा प्रथम पद। तो प्रथम पद कितना है, तो प्रथम पद को किससे दिखाते हैं, प्रथम पद को ए से दिखाते हैं और ए बराबर कितना है, दो है। दूसरा नंबर पर हम निकालिएगा सर्वांतर कितना है, सर्वांतर, तो सर्वांतर को डी से दिखाया जाता है। समा सर्वांतर को दो नज़दीक की संख्या लेके अगली संख्या में से पहली संख्या घटा देंगे, यानी सात में से दो घटा दीजिएगा, कितना हो जाएगा पाँच। यहाँ पदों का, पदों की संख्या कितना है, देखिए पदों की संख्या, संख्या को एन से दिखाते हैं, एन बराबर कितना है, टोटल दस हुआ तो दस ले लीजिए। अब पदों समांतर श्रेणी का योग ज्ञात करना है तो देखिए योग बराबर फार्मूला क्या होता है, एन बटा के दो कोष्ट में दो ए प्लस कोष्ट में N minus one into D, ये फार्मूला होता है समांतर श्रेणी के पदों का योग। अब यहाँ पे बस रख के हल कर लीजिए, एन का मान कितना है तो एन का मान दस है तो दस बटा के दो कर लीजिए, कोष्ट में दो गुणे ए का मान कितना दिया, ए का दिया है दो प्लस कोष्ट में एन का मान कितना है दस और माइनस एक गुणे डी का मान पाँच है तो पाँच कर लीजिए। देखिए दो से दस कटेगा पाँच बार में तो यहाँ पाँच हुआ, कोष्ट में देखिए दो दूना के चार प्लस दस में से एक गया नौ हो जाएगा और गुणे पाँच हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कितना होगा आपका पाँच, यहाँ पे चार प्लस नौ पच्चीस पैंतालीस हो जाएगा ये, यहाँ पे पाँच होगा, इसको जोड़ लीजिए तो गुणा का देखिए यहाँ पे कोई चिन्ह नहीं है तो गुणा का बनाइएगा, इसको जोड़ लीजिएगा, कितना हो जाएगा, उनचास हो जाएगा। पाँच के गुणा पाँच नौ पैंतालीस, ठीक है, चार हासिल पाँच चौके बीस, चार चौबीस, यानी दो सौ पैंतालीस आंसर हो जाएगा। कितना होगा, दो सौ पैंतालीस, ठीक है। देखिए इस प्रकार से सवाल जब भी आपसे पूछे तो ऐसे आप सवाल को लगाइएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। तो देखिए ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे कि त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष दो कामा तीन माइनस एक कामा जीरो प्लस दो कामा जी चार हो, तो आपको क्या करना है, त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो देखिए इस प्रकार के सवाल को आप कैसे लगाएंगे, बस यहाँ ध्यान दीजिए। पहले आप क्या कीजिएगा कि यहाँ पे आप एक निर्देशांक जो दिया है उसको लिख लीजिए। देखिए क्या दिया है कि दो कामा तीन दिया है और माइनस एक कामा जीरो दिया है और प्लस दो कामा माइनस चार दिया है, ठीक है। अब इसको क्रमशः आप क्या कीजिएगा कि इसको यक्स वन मान लीजिएगा, इसको वाई वन मानिएगा, इसको यक्स टू मानिएगा, इसको वाई टू, इसको यक्स थ्री, इसको वाई थ्री मान लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ लिखिएगा त्रिभुज का क्षेत्रफल। फ्रेंड्स थोड़ा सा आप एडजस्ट कर लीजिएगा, इस समय थोड़ा सा तबीयत खराब चल रहा है, मतलब जुकाम है, तो आप एडजस्ट कर लीजिएगा, ठीक है। लेकिन आपको पढ़ाना जरूरी इसलिए है कि आप सभी का 27 फरवरी को पेपर है, तो इसीलिए आपको वीडियो बनाना और पढ़ाना भी जरूरी है, ठीक है। तो देखिए त्रिभुज, त्रिभुज का क्षेत्रफल जो होगा बराबर फार्मूला होता है एक बटा के दो कोष्ठ में यक्स वन, यहाँ फार्मूला होता है Y two minus Y three होता है, plus X two Y three minus Y one होता है, plus X three Y one minus Y two, ठीक है। और कोष्टक इस तरह बंद कर लीजिएगा, ठीक है। ये फार्मूला है, तो बस यहाँ पे मान रख के आप हल कर लीजिए। चलिए रख के मान हल करते हैं। देखिए एक बटा के दो कोष्ठ में यक्स वन का मान देखिए दो दिया है ना, बस ध्यान से मान को रखिएगा, यहाँ पे दो हो जाएगा। वाई टू का मान यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे जीरो रख दीजिए, वाई टू का मान जीरो है तो जीरो रखिएगा, माइनस वाई थ्री का मान माइनस है तो माइनस माइनस इसको क्या कर देगा, प्लस कर देगा, प्लस एक्स टू का मान कितना है, तो एक्स टू का मान माइनस एक है तो कोष्टक में छोटा सा बना के रखिएगा। और यहाँ पे वाई थ्री का मान है माइनस चार तो माइनस चार, ठीक, माइनस वाई वन का मान कितना है तीन है तो तीन रखिएगा, प्लस एक्स थ्री का मान कितना है दो है तो दो रखिए, वाई वन का मान तीन है तो तीन माइनस वाई टू का मान कितना है जीरो तो जीरो रख के अब इसी को आपको क्या करना है, बस हल करना है। देखिए एक बटा के दो है, दो गुणे चार में जीरो घटाएंगे चार हो जाएगा, जोड़ेंगे मतलब चार हो जाएगा। यहाँ पे देखिए माइनस कोष्ठ, देखिए माइनस एक है ना, तो यहाँ पे माइनस एक कर लीजिएगा, गुणा का चिन्ह, देखिए चार तीन कितना हो जाएगा सात हो जाएगा, तो माइनस सात हो जाएगा, ठीक है। और प्लस दो गुणे तीन में से जीरो घटाएंगे तो तीन हो जाएगा।
अब यहाँ पे देखिए एक बटा का दो, देखिए चार दूना के आठ, या सात के एक में गुणा करेंगे सात हो जाएगा और माइनस माइनस के गुणा करेंगे तो प्लस हो जाएगा, ठीक है, और प्लस तीन दूना के छः हो जाएगा। यहाँ पे एक बटा के दो, देखिए यहाँ पे कोई चिन्ह नहीं तो गुणा बनाइएगा, इन सबको जोड़ लीजिएगा। देखिए आठ और सात कितना हो जाएगा, पंद्रह होगा, पंद्रह छः इक्कीस हो जाएगा। अब देखिए इक्कीस के एक में गुणा करेंगे इक्कीस बटा के दो। अब देखिए त्रिभुज का क्षेत्रफल का मात्रक यहाँ पे देखिए आपको तो सेंटीमीटर या कुछ दिया नहीं है तो लिखिएगा वर्ग इकाई, क्या लिखेंगे, सिर्फ वर्ग इकाई लिख दीजिएगा या वर्ग मात्रक लिख दीजिएगा, ठीक है। इस प्रकार से आप बोर्ड के एग्जाम में क्षेत्रफल वाला यदि आपको इस प्रकार से सवाल पूछता है तो ऐसे लगाइएगा, ठीक है, जैसे समझाएं इसी प्रकार से आप लगा के चले आइएगा, हंड्रेड परसेंटेज आपको पूरे के पूरे नंबर आपको मिलेगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। देखिए ये आपके सामने अगला नंबर का जो सवाल है च, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिए। इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, देखिए यहाँ पे दिया है कि साइन ए का मान दिया है कितना, देखिए जैसे समझाएंगे इसी तरह लगाइएगा, बहुत ज़्यादा सिंपल होता है सवाल। साइन ए बराबर दिया है तीन बटा के चार, देखिए तीन बटा के चार है, आपको कास ए और टेन ए का मान पूछ रहा है तो कैसे लगाएंगे। अब देखिए यहाँ से क्या करेंगे कि पहले आप साइन ए का फार्मूला लिखिएगा, जैसे बता रहे हैं उसी तरह देखिए एकदम। साइन ए बराबर फार्मूला क्या होता है, तो लंब बटा के कर्ण होता है। तो देखिए साइन ए का मान कितना दिया है, तीन बटा के चार, तो इसका मतलब लंब का मान दिया आपका कितना, लंब का मान दे दिया आपका तीन, और कर्ण का मान कितना हो गया यहाँ पे, कर्ण का मान हो गया आपका चार, ठीक है। एक बार देख लेते हैं, तीन बटा के चार ही दिया है ना, तीन बटा के चार है, ठीक है। तो देखिए आपका लंब जैसे अंश में ये लंब का मान होता है, ये कर्ण का मान हो गया। अब यहाँ से क्या करेंगे कि आपको आधार एक भुजा पता करना पड़ेगा, जिसके लिए आप पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। तो चलिए आपको पाइथागोरस प्रमेय लगा के बता देते हैं। यहाँ पर लिखिएगा पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस, ठीक है, प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय से देखिए फार्मूला हो जाएगा कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ये फार्मूला होता है। कर्ण के जगह पर चार रखेंगे, चार का स्क्वायर कर लीजिएगा, आधार के जगह पर कितना है ज्ञात करना है तो आधार का स्क्वायर रहने दीजिए इसी तरह। लंब का मान दिया है तीन, तो तीन का स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। देखिए चार चौको सोलह होगा, आधार का स्क्वायर प्लस तितली के नौ, अब नौ का पक्षांतर कर लीजिएगा इस साइड तो सोलह हो जाएगा, नौ इधर आएगा तो माइनस नौ हो जाएगा, बराबर आधार का स्क्वायर, ठीक। सोलह में से नौ घटा दीजिएगा कितना होगा, सात होगा ना, तो सोलह में से नौ हो गया सात, बराबर आधार का स्क्वायर। देखिए स्क्वायर हटाने के लिए क्या करते हैं, दोनों पक्षों का करड़ी लेंगे तो करड़ी ले लीजिए, ठीक है। और यहाँ पे लिख भी लीजिएगा कि दोनों पक्षों का करड़ी लेने पर दोनों पक्षों का करड़ी लेने पर, करड़ी लेने पर, ठीक है। तो देखिए अब करड़ी लेते हैं, ले लेते हैं तो करड़ी में सात हो जाएगा, यहाँ पे करड़ी में क्या हो जाएगा, आधार का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। देखिए अब तो इसका वर्गमूल निकलेगा नहीं तो ये करड़ी में सात हो रहेगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिर्फ आधार बाहर निकल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको आधार पता चल गया कि करड़ी में सात होगा। अब देखिए आपसे मान किसका पूछा है, कास ए का पूछा है और टेन ए का पूछा है, तो यहाँ पे लिखिए कास ए, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखेंगे, कास ए और टेन ए, दो मान पूछा है तो टेन ए लिख लीजिएगा। कास ए का फार्मूला क्या होता है, आधार बटा के कर्ण होता है, आधार बटा के कर्ण होता है। तो आधार कितना आपका है, आधार कड़ी में सात आया तो यहाँ पे कड़ी में सात रखिएगा, और कर्ण कितना है चार है तो बटा में चार कर लीजिएगा, ठीक है। इसी तरह टेन ए का फार्मूला होता है लंब बटा के आधार, लंब बटा के आधार। यहाँ पे लंब कितना आपका है तो लंब है तीन, आधार कितना है कड़ी में सात है तो कड़ी में सात रख लीजिएगा, ठीक है। और यही दोनों आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से आप बोर्ड के एग्जाम में जैसे सवाल बताएं इसी तरह लगा के चले आइएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ तक आप सभी को प्रश्न करा रहे हैं, इसके आगे के जितने भी शेष ये जो प्रश्न आप देख रहे हैं जो एक प्रकार का वायरल है, सभी को, सभी प्रश्नों को आपको नेक्स्ट वीडियो जब लाएंगे तो उसमें सभी प्रश्नों को आपको करा देंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।